हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको व्हाट कम्स आफ्टर कराऊंगी। तो आज इसमें क्या करना है, ए के बाद में क्या आता है, ए आफ्टर क्या होता है वो आपको यहाँ पर लिखना है। सी आफ्टर, डी आफ्टर, ऐसे ही ये आपको लिखना है। उससे पहले हम अल्फ़ाबेट देखते हैं। हमने एल तक अल्फ़ाबेट पढ़ा हुआ है, लर्न किया हुआ है और लिखना भी सीख गए हैं। ठीक है, तो पहले देखते हैं ए आफ्टर क्या होता है, क्या है ये? B. Very good. A after B, B after C and C after D, D after E, E after F, F after G, G after H, H after I, I after J, J after K, K after L. तो ये है आपकी एल तक अल्फ़ाबेट। अब हम यहाँ पर देखेंगे ए आफ्टर क्या आएगा। देखिए ए के बाद में क्या है ये बी, तो ए आफ्टर बी, तो यहाँ पर हम बी लिख देंगे। ठीक है, ऐसे ही ये है सी, तो सी आफ्टर देखिए इधर ये है, ये है ना सी, तो सी आफ्टर सी के बाद क्या आता है, ये है डी। ठीक है, सी के बाद डी, तो यहाँ पर लिखेंगे हम सी आफ्टर डी। अब ये है डी, तो डी आफ्टर क्या होता है, डी आफ्टर इधर देखिए डी आफ्टर ई, डी के बाद में ई आता है, तो डी आफ्टर ई, यहाँ पर डी आफ्टर ई, तो यहाँ पर ई लिखेंगे। ठीक है, अब आया एफ, तो इधर देखेंगे एफ आफ्टर क्या है ये जी, एफ आफ्टर जी, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे जी। ठीक है, ये ऐसे ये हो गया जी, एफ आफ्टर जी। अब है ये जी, जी आफ्टर क्या आता है, जी के बाद में क्या आता है, G after H, G after H, तो यहाँ पर जी के बाद में हम क्या लिखेंगे एच। ठीक है, अब ये है एच, है ना, एच है, तो H, H after, H after ये क्या है आई, एच आफ्टर आई, तो अब हमें क्या लिखना है एच के बाद में एच आफ्टर आई, तो यहाँ पर लिखेंगे हम आई। ठीक है, अब आई, ये आई है, तो यहाँ पर देखेंगे I, I after, I after J, I after J. तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? जे। अब ये क्या है? बी है। अब इसमें देखो बी कहाँ लिखा हुआ है? ये। तो बी आफ्टर बी के बाद में क्या है? B after C, B after C. अब ई है ना, ई है तो ई यहाँ पर देखिए ये है ई, ठीक है, ये है E, E after, E after F, E after F. तो हमें यहाँ पर क्या लिखा, लिखाना है? ई आफ्टर एफ। ई के बाद में एफ आता है तो हम ई के बाद में एफ लिखेंगे, ई आफ्टर एफ। अब ये लिखा हुआ है जे, है ना, जे लिखा हुआ है तो जे ये लिखा हुआ है जे, तो जे आफ्टर क्या आता है? क्या है ये? J after K, K for kite, तो जे आफ्टर के यहाँ पर लिखेंगे हम के, ठीक है। अब एक बार फिर से देखेंगे, A for apple, A after B, B for ball, A after B, C for cat, C after D for dog. C for cat के बाद में क्या आता है? डी फॉर डॉग। और डी फॉर डॉग के बाद क्या आता है? D after E, D for dog के बाद ई फॉर एलिफेंट, ठीक है। अब F, F after G, F for fish के बाद G for gun, F after, F after G, G for gun के बाद क्या आता है? H for hut, H for hut, G after H. अब एच फॉर हैन के बाद क्या आता है? एच फॉर हट के बाद I for ice cream, I for ice cream, तो एच आफ्टर आई, ठीक है। अब आई है ये, तो आई के बाद क्या आता है? I after J, I for ice cream के बाद J for joker, J for jug, ठीक है। तो आई आफ्टर जे। अब है ये बी, बी फॉर बॉल के बाद क्या आता है? C for cat, B for ball के बाद सी फॉर कैट, तो बी आफ्टर सी, ठीक है। अब है ये E, E, E for elephant के बाद क्या आता है? एफ फॉर फिश, तो ई आफ्टर एफ। अब जे फॉर जोकर के बाद क्या आता है? के फॉर काइट, तो जे आफ्टर के, ठीक है। ऐसे ही आपको अच्छे से पढ़ना है, लिखकर याद करना है, ठीक है। आप अच्छे बच्चे बन जाएंगे।